तो देखिए, बड़ी जानकारी आपको दे दें, भारत बांग्लादेश बॉर्डर पर इस वक्त हलचल तेज हो गई है। बीएसएफ ने अपनी चौकसी बढ़ा दी है, भारत बांग्लादेश बॉर्डर पर सख्ती बढ़ा दी गई है।
देखिए, DG BSF Daljit Chaudhary Petrapole crossing पहुंचे हुए हैं, वो पैनी नजर बनाए हुए हैं क्योंकि जिस तरीके से हालात बांग्लादेश में बने हुए हैं उसके बाद से कोई इन्फिल्ट्रेशन ना हो, इसको लेकर जो है अब सख्ती बरती जा रही है। हर आने जाने वाले की चेकिंग की जा रही है बाकायदा। जिस तरीके से रेलवे विभाग की तरफ से या एयरलाइंस की तरफ से कुछ जरूरी दिशा निर्देश भी दिए गए हैं, हालांकि फ्लाइट्स भी कैंसिल कर दी गई हैं, रेल सेवाएं जो है वो बाधित हैं, लेकिन जिन जिन लोगों के पास परमिट्स हैं उन उन लोगों की चेकिंग बाकायदा की जा रही है। और बांग्लादेश के साथ भारत कुल 4096 किलोमीटर सीमा साझा करता है।
देखिए, भारत के पश्चिम बंगाल, असम, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा के साथ बांग्लादेश की सीमा लगती है।
इनमें बांग्लादेश की 2217 किलोमीटर सीमा अकेले पश्चिम बंगाल के साथ लगती है
और इसीलिए पश्चिम बंगाल के लिए भी सबसे ज्यादा चुनौती देखी जा रही है इस वक्त, क्योंकि बड़ी तादाद में वहां से घुसपैठ हो सकती है, शरणार्थी वहां से भारत में दाखिल होने की कोशिश कर सकते हैं, जिसके लिए इस वक्त बीएसएफ ने मोर्चा संभाला हुआ है।
और ज्यादा जानकारी के लिए आशिका हमारी सहयोगी हमारे साथ बनी हुई है। आशिका, जिस तरीके से फिलहाल हालात बने हुए, सबसे ज्यादा संवेदनशील अगर हम माने तो जो सीमा बंगाल के साथ लगती है वहां पर हालात सबसे ज्यादा सेंसिटिव बने हुए हैं। इस पर आगे किस तरीके से काम किया जा रहा है, किस तरीके से पेट्रोलिंग हो रही है और सुरक्षा इंतजामात किस तरीके से नजर आ रहे हैं?
देखिए, बीएसएफ के जो नए डीजी बने वो कल जैसे ही बांग्लादेश में परिस्थिति बिगड़ी सीधे पश्चिम बंगाल पहुंचे, कोलकाता पहुंचे। एक अहम बैठक उन्होंने की कि बॉर्डर को कैसे सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि पश्चिम बंगाल वो राज्य है, बांग्लादेश से बिल्कुल सटा है, बॉर्डर पूरी तरह से पोरस है और घुसपैठ की समस्या यहाँ पर नई नहीं है। इसके मद्देनजर यहाँ पर कल पहुंचे और न सिर्फ कल, कोई पहले से तय कार्यक्रम नहीं था, आज भी यहाँ पर रुके हैं। आज पेट्रापोल बॉर्डर पहुंचे हैं जहाँ पर कल काफी देर तक उस सीमा को बंद रखा गया था, लेकिन उसके बाद आज वहां पर जिनके पास कागज हैं उनको देख करके उन ट्रकों को आने जाने दिया जा रहा है, वहां पर पहुंचे हैं। और पूरा जो बॉर्डर है वहां पर रेड अलर्ट है, साथ ही साथ हर जगह पर तैनातगी जो है वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवानों की वो बढ़ाई गई है। तो सुरक्षा के कड़े इंतजाम है ताकि बांग्लादेश में जो हिंसा हो रही है वो पश्चिम बंगाल तक किसी तरह से भी ना पहुंचे और साथ ही साथ जो सीमा है पूरी तरह से सुरक्षित रहे, घुसपैठ ना हो सके इस परिस्थिति में।
आशिका, सरकार की तरफ से भी क्या कुछ इस पर टिप्पणी की गई है या कोई कदम इसे लेकर उठाए गए हैं ताकि जो बंगाल की सीमा है वो हर मायने में सुरक्षित रहे?
देखिए, पश्चिम बंगाल सरकार की बात करें तो कल ममता बनर्जी ने भी ये कहा था कि जो भी करेगी वो केंद्र सरकार करेगी, कड़ा रुख इख्तियार किया गया है। तभी बीएसएफ के डीजी सीधे कल पश्चिम बंगाल पहुंचते हैं, सबसे अहम ये राज्य। और मुख्यमंत्री की बात करें तो उन्होंने ये सबसे कहा है, अपने कैबिनेट की बैठक में अपने नेताओं से कहा है कि कोई भी पोस्ट ना करे ऐसा सोशल मीडिया पर जिससे कोई दिक्कत हो सकती है, दंगा हो सकता है। और अब पूरी तरह से पुलिस भी, कुछ इलाके हैं जिन्हें मिनी बांग्लादेश कहा जाता है कोलकाता में, जहां पर कई लॉज हैं, होटल हैं, जहां पर बांग्लादेश के लोग आते हैं, रहते हैं चिकित्सा के लिए, व्यापार के लिए। उन इलाकों में खास तौर पर मुस्तैद है पुलिस, बड़ी संख्या में तैनात किया गया है कि उन इलाकों में भी जो लोग रह रहे हैं वो सुरक्षित रहे। हालांकि जो लोग यहाँ पे फंसे हैं वो अब जाएं कैसे, ये सवाल उनके मन में उठ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल आशिका, फिलहाल इस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, जितने भी बॉर्डर लाइन एरियाज हैं वहां पर जो है सुरक्षा बढ़ा दी गई है, लेकिन बंगाल में जो है वो सीमा सबसे ज्यादा जो है वो बांग्लादेश के साथ लगती है और यही वजह है कि पेट्रा पोल पे फिलहाल जो है बीएसएफ के जो डीजी हैं वो वहां पर पहुंचे हुए हैं और सुरक्षा के मद्देनजर वहां पर पैनी नजर बनाए हुए हैं।